नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपसे बात करने वाले हैं करवा चौथ के व्रत के बारे में। करवा चौथ का व्रत कार्तिक मास की कृष्ण पक्ष की चतुर्थी तिथि पर मनाया जाता है। पति की लंबी उम्र के लिए महिलाएं हर साल करवा चौथ का व्रत रखती हैं। साथ ही अखंड सौभाग्य, पति के निरोगी जीवन और दाम्पत्य जीवन में सुख समृद्धि और सफलता की प्राप्ति हो, इस कामना से सुहागिन महिलाएं करवा चौथ का व्रत धारण करती हैं। ये व्रत सुबह सूर्योदय से पहले शुरू होकर रात में चंद्रमा दर्शन के बाद संपूर्ण होता है। इस व्रत को रखने से दाम्पत्य जीवन में मधुरता आती है, आपसी रिश्तों में प्रेम बना रहता है और ऐसा भी माना जाता है कि इस व्रत को धारण करने से सभी देवी देवताओं का सुखी दाम्पत्य जीवन के लिए आशीर्वाद प्राप्त होता है। वैसे तो इस व्रत को केवल शादीशुदा महिलाएं ही रखती हैं, लेकिन आजकल कई ऐसी लड़कियां भी इस व्रत को रखने लगी हैं जिनकी सगाई हो चुकी है या जो किसी से प्रेम करती हैं। ये व्रत किसी भी धर्म, जाति, आयु और वर्ण की महिला रख सकती है। ये व्रत 12 साल या 16 साल तक लगातार हर वर्ष किया जाता है और उसके बाद इस व्रत का उद्यापन किया जाता है। जो सुहागिन स्त्रियां जीवन भर रखना चाहें तो आजीवन इस व्रत को कर सकती हैं। इस व्रत के समान सौभाग्यदायक व्रत अन्य दूसरा कोई नहीं है। सुहागिन महिलाएं करवा चौथ पर रंग बिरंगे परिधान पहनती हैं, आभूषण और विविध प्रकार के श्रृंगार से खुद को सजाती हैं, हाथों पर मेहंदी लगाती हैं। माना जाता है कि उनकी जितनी ज़्यादा मेहंदी रचती है उतनी ही सौभाग्य और उतनी ही खुशहाली उनके घर में आती है। चंद्रमा उदित होने के बाद विवाहित स्त्रियां उनकी विधि विधान से पूजा अर्चना करती हैं। इसके बाद पति के हाथों से जल और फल ग्रहण करती हैं। बाद में करवा चौथ के अवसर पर तैयार किया विविध व्यंजन खाती हैं। आज की वीडियो में हम आपको बताएंगे कि इस साल का करवा चौथ का व्रत कब रखा जाएगा और बताएंगे पूजा के शुभ मुहूर्त के बारे में, चतुर्थी तिथि के प्रारंभ और समाप्ति का वक्त तथा इस दिन जप किए जाने वाले मंत्र के बारे में। तो करवा चौथ की सारी जानकारी आपको इस वीडियो में प्राप्त होगी, तो वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखें। आगे बढ़ने से पहले आपसे रिक्वेस्ट करते हैं कि वीडियो को लाइक ज़रूर करिएगा, दोस्तों को शेयर कर दीजिएगा और अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस ज़रूर कीजिएगा। दोस्तों, करवा चौथ के दिन महिलाएं सुबह उठकर सरगी का सेवन करती हैं। सरगी की परंपरा हर घर में नहीं होती। जिनके यहाँ सरगी नहीं होती वे सुबह उठकर जल्दी स्नान आदि करने के बाद इस संकल्प को बोलकर करवा चौथ व्रत का आरंभ करें। मम सुख सौभाग्य पुत्र पौत्रादि सुस्थिर श्री प्राप्त्य कर्क चतुर्थी व्रत महम करिष्य।
इसके बाद करवा चौथ की कथा पढ़ी और सुनी जाती है। कथा सुनते समय एक लोटे में जल और हाथ में चावल अवश्य रखें। इसके बाद तुलसी को जल का अर्घ दें। फिर पूरे दिन निर्जला और निराहार व्रत किया जाता है। फिर चांद निकलने पर पूजा की थाली में धूप, दीप, रौली, पुष्प, फल, मिठाई आदि रख लें। करवे में अर्घ देने के लिए जल भर लें। साथ ही मिट्टी के करवे में चावल भरकर रखें और साथ में कुछ दक्षिणा भी रख दें। चंद्रमा निकलने पर चंद्रमा के दर्शन करके पूजा आरंभ करें। सभी देवी देवताओं को तिलक लगाएं और फल, फूल, मिठाई अर्पित करें। फिर चंद्रमा को अर्घ दें। इसके बाद छलनी से चंद्रमा के दर्शन करते हुए पति को छलनी से देखें। पति के हाथों से जल पीकर व्रत का पारण करें। इसके बाद पूजा की सामग्री और भेंट अपनी सास को दें। एक पौराणिक कथा के अनुसार देवताओं और राक्षसों के बीच भयंकर युद्ध आरंभ हुआ। तब ब्रह्मा जी ने देवताओं की पत्नियों को करवा चौथ का व्रत रखने की सलाह दी। माना जाता है कि तभी से करवा चौथ का व्रत रखने की परंपरा शुरू हुई और एक कथा के अनुसार भगवान शिव को प्राप्त करने के लिए माता पार्वती ने भी इस व्रत को धारण किया था। करवा चौथ का एक संदर्भ हमें महाभारत में भी मिलता है। इस कथा के अनुसार पांडु पुत्र अर्जुन तपस्या करने नीलगिरी पर्वत पर चले जाते हैं और दूसरी ओर बाकी पांडवों पर कई प्रकार के संकट आन पड़ते हैं। ये सब देख द्रौपदी चिंता में पड़ जाती है। वे भगवान श्री कृष्ण से इन सभी समस्याओं से मुक्त होने का उपाय पूछती हैं। श्री कृष्ण द्रौपदी से कहते हैं कि यदि वो कार्तिक कृष्ण चतुर्थी के दिन करवा चौथ का व्रत रखें तो उन्हें इन सभी संकटों से मुक्ति मिल जाती है। भगवान श्री कृष्ण के कथन अनुसार द्रौपदी विधि विधान से करवा चौथ का व्रत रखती है, जिससे उनके सभी कष्ट दूर हो जाते हैं। सुहागिन महिलाओं के बीच करवा चौथ का व्रत बहुत ही प्रिय व्रत माना जाता है। ये बहुत कठोरतम व्रतों में से एक व्रत है, क्योंकि इस दिन पूरी तरह से अन्न और जल का त्याग करके व्रत धारण किया जाता है। शाम के समय चंद्रमा के दर्शन करके उसके बाद ही जल पिया जाता है। तो पूरी तरह से निर्जल निराहार रहकर महिलाएं इस व्रत को अपने पति की लंबी उम्र के लिए, अखंड सौभाग्य के लिए और पति पत्नी के बीच में हमेशा प्रेम बना रहे, दाम्पत्य जीवन सफल हो, मधुर हो, इस कामना से इस व्रत को धारण करती हैं। इस व्रत में माँ पार्वती, भगवान भोलेनाथ, भगवान कार्तिकेय और श्री गणेश जी की पूजा की जाती है और माँ पार्वती से आशीर्वाद प्राप्त किया जाता है। करवा चौथ का व्रत पति पत्नी के रिश्ते के बीच में मधुरता लाने का पर्व है। इस दिन हर पति पत्नी को कुछ विशेष बातों का ध्यान रखना चाहिए। यही वो मौका है जब दाम्पत्य जीवन में हमारे कुछ आचार विचारों को शुद्ध करके ईश्वर की आराधना करके सांसारिक जीवन में मजबूती और मधुरता लाई जा सकती है।
विशेषकर ऐसे जब व्रत आते हैं तब दंपतियों को कुछ बातों का ध्यान रखना चाहिए। दंपति में आपस में किसी भी प्रकार का वाद विवाद, कलेश कलह नहीं होना चाहिए। अगर इस दौरान पति पत्नी के बीच कुछ मनमुटाव चल रहा हो तो व्रत के पहले ही गिले शिकवों को दूर कर लें, ताकि इस दिन शांति से, प्रसन्नता से आप इस व्रत को धारण कर सकें। क्रोध, अहंकार, गुस्सा व्रत में निषिद्ध है, इससे हमें व्रत का फल प्राप्त नहीं होता। पतियों को भी चाहिए कि वे पत्नी का पूरा ख्याल रखें, उनकी भावनाओं का आदर करें, वाणी में मधुरता रखें। पत्नियां इस दिन निर्जल व्रत रखती हैं तो आप उनके लिए कुछ उपहार ज़रूर दें। अपनी इच्छा, अपने सामर्थ्य के अनुसार अपनी खुशी से आप पत्नी को उपहार देते हैं तो वो प्रसन्न हो जाती हैं। ऐसी छोटी-छोटी बातों का ध्यान रखने से आपस में मधुरता बनी रहती है। पत्नी को भी लगता है कि पति उनका ख्याल रखते हैं। ऐसा कोई दुराचरण ना करें जिससे आपके व्रत का लाभ आपको प्राप्त ना हो। इसीलिए पति पत्नी दोनों क्रोध से बचें, निंदा से, चुगली से बचें। प्यार से आप इस व्रत को धारण करें, एक दूसरे का सम्मान करें। महिलाओं को अपनी सासू माँ के प्रति कोई गुस्सा हो, मन में कड़वाहट हो तो उसे दूर कर देना चाहिए। सासू माँ को खुशी-खुशी बायना देकर आप उनके पैर छूकर आशीर्वाद लें। ऐसा करने से इस व्रत का संपूर्ण लाभ प्राप्त होता है। अखंड सौभाग्य की प्राप्ति तभी होती है जब हमारे आपसी रिश्ते अच्छे होते हैं। उससे माँ पार्वती और भगवान भोलेनाथ का आशीर्वाद हमें प्राप्त होता है। इस वर्ष कार्तिक कृष्ण चतुर्थी तिथि 31 अक्टूबर को मंगलवार के दिन प्रारंभ हो रही है। रात्रि नौ बजकर तीस मिनट पर ये तिथि प्रारंभ हो जाएगी और तिथि का समापन होगा 1 नवंबर को रात्रि नौ बजकर उन्नीस मिनट पर। इसीलिए करवा चौथ का व्रत बुधवार 1 नवंबर के दिन रखा जाएगा। शाम के समय चंद्रमा के उदय होने से एक डेढ़ घंटे पहले से ही पूजा प्रारंभ कर दें ताकि आप चंद्र दर्शन सही समय पर कर पाएं। इस साल करवा चौथ पर काफ़ी शुभ मुहूर्त बनने जा रहे हैं। इस साल करवा चौथ पर एक विशेष संयोग बन रहा है जो कि बेहद फलदायी है। इस बार करवा चौथ का चांद रोहिणी नक्षत्र में निकलेगा जो कि बेहद ही शुभ माना जाता है। चंद्र दर्शन रात को आठ बजकर पंद्रह मिनट पर होगा। इसके बाद ही महिलाएं अपने व्रत का पारण करें। पाँच सालों बाद करवा चौथ पर शुभ योग बन रहा है। करवा चौथ में पूजन का शुभ मुहूर्त एक नवंबर को शाम पाँच बजकर छत्तीस मिनट से लेकर रात्रि में छह बजकर चौवन मिनट तक का है। इस समय में आप पूजन इत्यादि कर लें, उसके बाद चंद्र दर्शन कर लें। इस समय में चंद्रमा को छलनी द्वारा देखा जाता है। चंद्रमा के दर्शन के बाद पति के मुख को छलनी द्वारा देखकर उनके हाथ से जल ग्रहण किया जाता है। तो इस प्रकार से इस व्रत को नियम पूर्वक पालन करने का विधान है। सच्चे और पवित्र मन से अगर इस व्रत को धारण किया जाए तो व्रती को अखंड सौभाग्य की प्राप्ति होती है, उनके पति को लंबी उम्र की प्राप्ति होती है और पति पत्नी के संबंधों में मधुरता बनी रहती है। पूजा करते समय आप इस मंत्र का जाप करते रहें जिससे माँ पार्वती का आशीर्वाद आपको प्राप्त हो। मंत्र है देही सौभाग्यम आरोग्यम देही मैं परम सुखम।
रूपम देहि जयम देहि यशो देहि त्रिशो जहि। माना जाता है कि आरोग्य एवं सौभाग्य प्राप्ति के लिए इस चमत्कारी फल देने वाले मंत्र को स्वयं देवी दुर्गा ने देवताओं को दिया है। तो इस शुभ पर्व का आप भरपूर लाभ और आनंद उठाएं और नियम पूर्वक श्रद्धा पूर्वक आप इस व्रत को संपूर्ण करें ताकि आपको अखंड सौभाग्यवती का वरदान मिल सके, आपको माता पार्वती का आशीर्वाद मिल सके। ऐसे में प्यारे दोस्तों, आपको बता दें कि अखंड सौभाग्यवती का आशीर्वाद माता पार्वती देती हैं। तो ऐसे में अगर आप भी माता पार्वती से अखंड सौभाग्यवती का आशीर्वाद पाना चाहती हैं, अपने पति की लंबी उम्र की कामना करते हुए पूरी श्रद्धा से कमेंट सेक्शन में ज़रूर लिखें जय माता पार्वती, जय माता दी। माता रानी आपकी झोली खुशियों से भर देंगी, आपको अखंड सौभाग्यवती का आशीर्वाद देंगी। तो प्यारे दोस्तों, आज की वीडियो में बस इतना ही। अगर आपको वीडियो में दी गई जानकारी अच्छी लगी है तो कृपया इसे अपने दोस्तों के साथ, अपने घर वालों के साथ ज़रूर शेयर कीजिएगा ताकि सबको इस जानकारी के बारे में पता लग सके। साथ ही साथ अगर आपने अभी तक चैनल को ही सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस कीजिए ताकि आने वाली नई वीडियोस की अपडेट आपको मिलती रहे। आपका बहुत बहुत धन्यवाद।